जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका SbG Channel में। तो दोस्तों आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कॉलेज एडमिशन 2021 के बारे में। जैसा कि आपको पता है कॉलेज एडमिशन स्टार्ट हो चुकी हैं सेकंड ईयर के और 3rd Year के। अगर दोस्तों आप 2nd Year और 3rd Year में एडमिशन लेना चाहते हैं तो जल्दी से इसकी एडमिशन फ़ीस को सबमिट कर दीजिए। एडमिशन फ़ीस कैसे सबमिट करना है इसके बारे में प्रॉपर वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है यूट्यूब पर, आप उस वीडियो को देख लीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा। उस वीडियो को देखने के बाद में आपको पता चल जाएगा कि हमको 2nd Year और 3rd Year की एडमिशन फ़ीस या दोस्तों हमको जो प्रमोशन फीस है वो कैसे अप्लाई करनी है। मैं आपको बता देता हूँ, वहाँ पर पाँच सौ तीस रुपये की आपको फीस सबमिट करनी है, 2nd Year के स्टूडेंट हो चाहे आप 3rd Year के स्टूडेंट हो। लेकिन दोस्तों जब आप अपनी फीस को सबमिट करते हैं 2nd Year या 3rd Year की, तो दोस्तों वहाँ पर आप अपना Enrollment Number डालते हैं, अपनी University को सिलेक्ट कर लेते हैं, साथ ही दोस्तों प्रमोशन ईयर को भी आप वहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं। लेकिन जैसे ही आप वहाँ पर सबमिट करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का एक Error आ जाता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये Error क्यों आ रहा है, उस Error में क्या लिखा गया रहता है कि College के द्वारा Promote नहीं किया गया है आपको, कृपया आप कृपया करके College से संपर्क करके तभी आप दोस्तों अपनी फीस को सबमिट कर पाएंगे। तो इस तरह का एक Error क्यों आता है मैं आपको पूरी प्रोसेस बता देता हूं। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि फीस सबमिट की जा रही है हमारी इकतीस अगस्त इसकी, सॉरी इकतीस सितंबर इसकी लास्ट डेट रखी गई है फीस सबमिट करने की। तो सब फीस सबमिट करने के लिए हम ई प्रवेश की वेबसाइट पर आते हैं। ई प्रवेश की वेबसाइट पर आने के बाद में यहाँ पर दोस्तों ई प्रवेश स्टूडेंट प्रमोशन के नाम से एक लिंक दिखाई देता है। यहाँ पर दो लिंक दिखाई देते हैं। इनमें से अगर आप UG के स्टूडेंट हो तो फर्स्ट वाली लिंक का यूज करना होता है, लेकिन अगर आप PG के हैं तो सेकंड नंबर की लिंक का यूज करना होता है आपको दोस्तों। ओके, इसके बाद में आपको क्या करना है, इसके बाद हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आता है जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और यहाँ पर लिखा गया होता है स्टूडेंट प्रमोशन फॉर UG LLB। तो इसी लिंक के माध्यम से हमको अपनी फीस सबमिट करनी होती है। तीस सितंबर इसकी लास्ट डेट रखी गई है UG के एडमिशन लेने की। चाहे आप PG के स्टूडेंट हो तो PG के भी यहाँ पर दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं तीस सितंबर इसकी लास्ट डेट रखी गई है। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम अपना Enrollment Number डालते हैं। इसके बाद में हम यहाँ से अपनी University को सिलेक्ट करते हैं, जो भी हमारी University होती है। इसके बाद में हम अपनी प्रमोशन ईयर को सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद में दोस्तों हम यहाँ पर कैप्चा कोड डालते हैं, यहाँ पर व्यू डिटेल्स पर क्लिक कर देते हैं। लेकिन दोस्तों जैसे ही हम व्यू डिटेल्स पर क्लिक करते हैं हमारे सामने एक Error आ जाता है, एक मैसेज आ जाता है, एंटर किया गया Enrollment Number University और Promote Admission Year को College के द्वारा Promote नहीं किया गया है, कृपया संबंधित College से संपर्क करें। इसका क्या मतलब है दोस्तों, ये मैसेज क्यों आता है, मैं आपको बता देता हूँ कि आपने जो अपना Enrollment Number है जो दर्ज किया है, जो वहाँ पर सबमिट किया था, वो University या College के द्वारा आपको Promote नहीं किया गया है। आपको अभी क्या नहीं किया गया है, आपको Promote Enrollment Number का मतलब होता है आप खुद, यानी कि आपको University या College के द्वारा अभी Promote नहीं किया गया है नेक्स्ट ईयर में। तो दोस्तों Promote नहीं किया गया है तो फिर जब तक Promote ही नहीं किया जाएगा तब तक आप फीस सबमिट नहीं कर पाएंगे। अब दोस्तों क्या होता है ना दोस्तों, जो फीस सबमिट हो रही है ना दोस्तों, वो Promote करने के बाद ही फीस सबमिट होती है। Promote कहाँ से कराया जाता है, यानी कि प्रमोशन कहाँ से लिया जाएगा, College के द्वारा। अगर आपको अभी तक प्रमोशन नहीं मिला है, अगर आपके जब फीस सबमिट करने की कोशिश कर रहे हैं आपके पास में इस तरह का Error आ रहा है, तो आपको इस तरह के Error से बचने के लिए अब यहाँ पर आपको क्या करना होगा, आपको अपने कॉलेज में जाना होगा जिस कॉलेज में आपने एडमिशन लिया है, उस कॉलेज में जा कर के वहाँ पर कंप्यूटर ऑपरेटर होते हैं, उनसे कहना है कि हमें Promote कर दीजिए। जी हाँ दोस्तों, हमको Promote कर दीजिए। और जैसे ही वो आपको Promote कर देंगे तो दोस्तों क्या होगा, जब आप अपना Enrollment Number, एडमिशन ईयर और दोस्तों वहाँ पर अपना University को सिलेक्ट करोगे, यहाँ पर कैप्चा कोड डाल करके सबमिट करोगे तो वहाँ पर आराम से आपकी फ़ीस सबमिट हो जाएगी। पाँच सौ तीस रुपये आपकी फ़ीस लगेगी। अगर आप मेधावी विद्यार्थी योजना, जन कल्याण संबल योजना के अंतर्गत आते हैं तो वहाँ पर केवल और केवल आपको तीस रुपये सबमिट करना होगा। लेकिन दोस्तों वहाँ पर आपका अभी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट पाँच सौ तीस रुपये सबमिट होगा। मान के चलिए आपके किसी कॉलेज में दो हज़ार रुपये फीस लगती है तो वहाँ पर दोस्तों आपको पाँच सौ तीस रुपये फर्स्ट इंस्टॉलमेंट सबमिट करना होगा। बाकी का जो पंद्रह सौ रुपये बचेगा दोस्तों वो आपको आपके कॉलेज में जब स्टडी स्टार्ट हो जाएगी तब आपको बाकी के पंद्रह सौ रुपये सबमिट करने होंगे। ओके, अगर आपके पास में भी इस तरह का मैसेज आ रहा है तो कमेंट करके जरूर बताएं। और इस मैसेज का मतलब है कि आपको अभी Promote नहीं किया गया है और जल्दी से जाकर अपने कॉलेज से अप्रूव करवा लीजिए अपने फॉर्म को, या हम कह सकते हैं अपने फॉर्म को Promote करवा लीजिए। जैसे ही कॉलेज वाले अपने आपके फॉर्म को अप्रूव या Promote कर देंगे, आपके पास में इस तरह का Error या मैसेज नहीं आएगा। ओके, उम्मीद कर रहा हूँ पूरी इन्फॉर्मेशन अच्छे से समझ में आ गई। अगर आपको कोई भी डाउट है कमेंट करें। इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो कर लेना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए वीडियो को यहीं पर करते समाप्त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।